क्वेश्चन है six digit number is form by repeating a three digit number. ठीक है, एक सिक्स digit नंबर फॉर्म हो रहा है तीन डिजिट्स को रिपीट करके, तो वह रिपीट कुछ इस तरह से होगा। जैसे मान लीजिए हमारे पास तीन डिजिट का नंबर है 256, इसको सिक्स डिजिट का नंबर बनाना है तो अगला जो हमारा तीन टर्म है वो हमारा क्या आएगा, 256 ही आएगा। जैसे मान लीजिए थ्री डिजिट का नंबर है 678, तो इसको सिक्स डिजिट का नंबर बनाना है तो फिर अगला तीन टर्म हमारा क्या आएगा, 678 ही आएगा। तो any number of this form is always exactly divisible by seven only, eleven only, thirteen only, one thousand one. ठीक है, यानी कि वह नंबर जो है वह सिर्फ सात से डिवाइड जाएगा, सिर्फ ग्यारह से जाएगा, सिर्फ तेरह से जाएगा या फिर एक हज़ार एक से जाएगा। इसी चीज़ को हमें शो करना है। तो ध्यान दीजिएगा, मान लीजिए हमारे पास तीन डिजिट का नंबर है एक्स वाई जेड, तो इसको सिक्स डिजिट का नंबर बनाना है रिपीट करके, यानी कि एक्स वाई जेड और इसका रिपीटेशन फिर इस, इसी तरह से होगा एक्स वाई जेड। अब ध्यान दीजिएगा, इसको हम लोग लिख सकते हैं one lakh x plus ten thousand y plus one thousand z plus hundred x plus ten y plus z. क्योंकि हम लोग जानते हैं, जैसे मान लीजिए हमारे पास टू फिफ्टी सिक्स है तो टू फिफ्टी सिक्स को इस तरह से लिख सकते हैं two hundred plus fifty plus six. फिर ये, ये जो हमारा टू है ये हमारा हंड्रेड प्लेस पे है और ये हमारा टेंथ प्लेस, ये यूनिट प्लेस पे। तो इसको हम लोग इस तरह से भी तो लिख सकते हैं, जैसे हंड्रेड है इंटू टू फिर plus ten into five plus one into six, यानी कि ये हमारा सिक्स हमारा वन मतलब यूनिट प्लेस पे है तो हमारा वन इंटू सिक्स, तो फाइव हमारा टेंथ प्लेस पे है तो टेन इंटू फाइव, और टू जो है वो हमारा हंड्रेड प्लेस पे है यानी कि हंड्रेड इंटू टू। तो इसी को तो हम लोग लिखते हैं टू फिफ्टी सिक्स। तो इसी तरह से हमारा यहाँ पे लिखा आएगा one lakh x plus ten thousand y plus one thousand z plus hundred x plus ten y plus z. अब ध्यान दीजिएगा, जहाँ जहाँ एक्स वाला टर्म है उसको एक साथ हम लोग ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा एक्स वाला है और यहाँ पे एक्स, तो इसको ऐड करेंगे तो हो जाएगा one zero zero one zero zero x, फिर प्लस यहाँ पे हो जाएगा one zero zero one zero y, फिर इसको ऐड करेंगे plus one zero zero one z. ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा, इसको हम लोग इस तरह से भी लिख सकते हैं one thousand one into hundred x plus one thousand one into ten y plus one thousand one into z. अब इसमें से कॉमन हमारे पास आ रहा है वन थाउजेंड वन और यहाँ पे बचेगा hundred x plus ten y plus z, यानी कि ये हमारा जो सिक्स डिजिट का नंबर है इसका जो फैक्टर आया वो आया one thousand one और hundred x plus ten y plus z, यानी कि यह सिक्स डिजिट का नंबर जो है वन थाउजेंड वन से डिवाइड जाएगा और इससे भी डिवाइड जाएगा। तो अब ध्यान दीजिएगा, जब इसका इसका फैक्टर ये है तो इसका जो फैक्टर होगा वो भी तो इसको डिवाइड करेगा, यानी कि इसका फैक्टर क्या क्या हो सकता है, तो इसका फैक्टर हो सकता है सेवन, फिर एलेवन और फिर थर्टीन। लेकिन हमारे पास ऑप्शन में कहा है कि वह जो नंबर होगा सिर्फ सात से डिवाइड जाएगा, नहीं सात से सिर्फ डिवाइड नहीं जाएगा, क्योंकि सात के अलावा हमारा जो ये जो है नंबर सिक्स डिजिट एलेवन से भी डिवाइड जाएगा, फिर थर्टीन से भी डिवाइड जाएगा, यानी कि ये ऑप्शन हमारा गलत हो गया। अगला ऑप्शन है कि सिर्फ ग्यारह से जाएगा, सिर्फ ग्यारह से नहीं जाएगा, क्योंकि ग्यारह के अलावा हमारे पास फैक्टर क्या है सेवन और थर्टीन, तो सात और तेरह, सात से भी यह नंबर को डिवाइड करेगा और तेरह से भी इस नंबर को डिवाइड करेगा, यानी कि ऑप्शन टू भी हमारा क्या हो गया, गलत हो गया। फिर तीसरा ऑप्शन है थर्टीन ओनली, यानी सिर्फ तेरह डिवाइड करेगा, नहीं तेरह नहीं करेगा, तेरह के अलावा दो फैक्टर हमारे पास है सेवन और इलेवन, तो सात और ग्यारह, यानी कि सात भी इस नंबर को डिवाइड करेगा और ग्यारह, यानी कि तीसरा ऑप्शन भी गलत हो गया। तो चौथा ऑप्शन हमारा क्या होगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि इस सिक्स डिजिट के नंबर का जो हमारे पास फैक्टर आया वो आया वन थाउजेंड वन और ये तो हमारे पास ऑप्शन है वन थाउजेंड वन, यानी कि इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा वन थाउजेंड वन।